हेलो एवरीवन, तो स्वागत है आप सभी का doubtnut live में। और आज की ये जो क्लास है, इस क्लास में बच्चे हम शुरू करने वाले हैं हमारा चैप्टर जिसका नाम है THE NECKLACE, मतलब कि हार। और ये हार कौन सा होगा? हीरो का हार होगा। और कहानी बहुत इंटरेस्टिंग है। इंटरेस्टिंग कैसे? हमारी एक कैरेक्टर होती है इसमें, Matilda नाम है उनका, और उनके हस्बैंड जी जो होते हैं वो थोड़े से गरीब वरीब होते हैं, ठीक है, ज़्यादा पैसे वैसे नहीं कमाते वो। लेकिन Matilda जो है उनके बहुत सारी डिज़ायर्स हैं। डिज़ायर्स कैसी? materialistic, मतलब ये चाहिए वो चाहिए, पैसा चाहिए खूब सारा, बढ़िया बढ़िया कपड़े चाहिए पहनने के लिए, ये वो, ठीक है। तो उसको ना यूजुअली बहुत शर्म वरम आती है इधर उधर जाने में या ये सब चीज़ों में। तो और उसका हस्बैंड जो होता है वो बहुत अच्छा होता है, लाइक बहुत बढ़िया होता है, लेकिन वो ज़्यादा हाई पोस्ट पे नहीं होता है। अब एक दिन पार्टी शार्टी होती है कोई, वो बोलते हैं कि देखो चलना है मेरे साथ पार्टी में ऐसे वैसे। अब बोलते हैं मैं नहीं जाऊंगी, मेरे को तो बुरा लगेगा, मेरे पास ड्रेस नहीं है, मेरे पास पहनने के लिए कुछ नहीं है, मेरे पास ज्वेलरी नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, ये सब चीज़ें करता है। अब होता क्या है असल में, आगे की स्टोरी में क्या होगा, वो उसको नेकलेस ला के देगा या वो कहीं और से नेकलेस लेगी, नेकलेस गुम जाएगा, गुम जाएगा तो मिलेगा या नहीं मिलेगा, अगर मिल जाता है तो क्या होता है और नहीं मिलता तो वो उसका उधार कैसे चुकाते हैं। भाई बहुत सारी चीज़ें हैं जो आज के इस चैप्टर में हमें पता चलेंगी। बहुत मस्त चैप्टर है, बढ़िया बैठो सुनो आराम से चैप्टर, अपने आप समझ में आ जाएगा, ठीक है। एंजॉय करना बस क्लास को। चलो देखो, THE NECKLACE चैप्टर का नाम है। Matilda is invited to a grand party. Matilda को निमंत्रण दिया गया एक बहुत ही बढ़िया पार्टी का। And she has a beautiful dress but no jewelry. उसके पास एक बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस थी लेकिन ज्वेलरी नहीं थी, गहने नहीं थे बेटी के पास पहनने के लिए। And she borrows a necklace from a friend, और वो एक दोस्त से नेकलेस ले लेती है उधार। And loses it. Oh my God, खो देती है। What happens then? और उसके बाद क्या होता है ये हम जानेंगे चैप्टर पढ़कर। तो देखिए क्वेश्चंस दे दिए स्टार्टिंग में, पढ़ाया चैप्टर है नहीं, बुक में क्वेश्चंस पहले दे दिए, ठीक है पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन के आंसर अभी नहीं करने हैं, जब पढ़ लेंगे ना फिर करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, what kind of a person is Ma'am Loisel, why is she always unhappy. जो मैडम लोसेल थी वो किस तरीके की पर्सन थी और वो हमेशा नाखुश क्यों रहती थी। What kind of a person is her husband, और उनके हस्बैंड जो थे वो किस तरीके के आदमी थे। चैप्टर पढ़ेंगे तो बताते हैं। चलिए, She was one of those pretty young ladies born as if through an error of destiny into a family of clerks. कह रहे हैं she was one of those pretty young ladies. वो उन one of those मतलब होता है उन सभी में से एक, तो वो उन सभी सुंदर महिलाओं में से एक, सभी pretty young जवान एकदम लड़कियों में से एक थी जो कि You know किस्मत की एरर की वजह से, कोई गलती की वजह से, कहते ना अरे यार इतनी सुंदर लड़की यार, वो वाली की किस्मत की एरर की वजह से वो एक क्लर्क्स की फैमिली में मतलब पैदा हो गई थी। और she had no dowry, no hopes, no means of becoming known, loved and married by a man either rich or distinguished, and she allowed herself to marry a petty clerk in the office of a board of education. कह रहे हैं she had no dowry, मतलब गरीब खानदान से थी तो ज़्यादा दहेज वहेज देने के लिए नहीं था, होप्स नहीं थे, कोई आशाएं नहीं थी, no means of becoming known, ऐसा कोई रास्ता नहीं था उसके पास, ऐसे कोई स्रोत नहीं थे उसके पास जिसके थ्रू वो फेमस हो जाती, लोग उसे प्यार करते। And married by man either rich और डिस्टिंग्विश्ड, या फिर वो ऐसे किसी इंसान से शादी वादी कर लेती जो भाई अमीर वमीर हो, है ना, थोड़ा you know एकदम बिल्कुल अलग ही हो, इसका ऑरा ही अलग हो, इस तरीके के आदमी से वो बिल्कुल शादी वादी कर लेती। And she allowed herself to marry a petty clerk. तो उसने क्या किया, उसने she allowed herself मतलब उसने क्या किया, ये कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया, ठीक है, एक बेचारे छोटे से क्लर्क से शादी कर ली। पेटी मतलब क्या होता है, मतलब क्षीण, ठीक है, शूद्र, ज़्यादा अमीर अमीर नहीं था, एक नॉर्मल सा आदमी था, एक तुच्छ से क्लर्क से उसने शादी कर ली जो कि बोर्ड ऑफ एजुकेशन में काम करता था, क्लर्क था वहाँ पे। She was simple but she was unhappy. वो बहुत ही साधारण थी लेकिन बहुत ना अनहैप्पी सी रहती थी, खुश वुश नहीं रहती थी वो ज़्यादा। She suffered incessantly, feeling herself born for all delicacies and luxuries. अब वो क्या कह रही है, she suffered incessantly. अब यहाँ पर incessant का मतलब क्या होता है, निरंतर, मतलब वो लगातार सफ़र कर रही थी, लगातार पीड़ा में थी वो। Feeling herself born for all delicacies and luxuries. Feeling herself born for, वो क्या सोचती थी कि वो किस चीज़ के लिए बनी है, दुनिया की जितने भी ऐश और आराम है ना उन चीज़ों के लिए बनी हुई है वो। She suffered from the poverty of her apartment. वो किस चीज़ से सफ़र कर रही थी, उसकी जो घर था ना, जो गरीबी थी, उससे वो सफ़र बहुत ज़्यादा कर रही थी। उसका जो घर था वो ज़्यादा कुछ अच्छा नहीं था, अपार्टमेंट मतलब घर, एंड द शैबी वॉल्स, मतलब शैबी मतलब जर्जर होता है बिल्कुल, उसकी जर्जर दीवारें, ऐसी सीलन आई हुई है, पेंट हटा हुआ है, इस तरीके का। And the worn chairs, worn chairs, worn मतलब क्या होता है, जब कोई चीज़ होती है जो बहुत समय से लगातार यूज़ हो रही होती है, तो वॉर्न आउट मतलब होता है कि जो बहुत लंबे समय से यूज़ हो रही है, बिल्कुल ख़राब हो चुकी है वैसी चीज़। All these things tortured and angered her. वो सभी चीज़ें उसे ना बहुत इरिटेट करती थी, टॉर्चर करती थी, उसको गुस्सा आता था उन चीज़ों से, उसको भाई ऐशो आराम चाहिए था, उसको ये ज़िंदगी नहीं चाहिए थी, और उसके पास कोई ज़रिया नहीं था कि वो उसे ये चीज़ें मिल जाएँ।
तो उस बेचारे ने शादी कर ली एक क्लर्क से। When she seated herself for dinner opposite her husband, who uncovered the tureen with a delighted air, saying, Oh, the good pot pie, I know nothing better than that. She would think of elegant dinners, of shining silver. She thought of the exquisite food served in marvelous dishes. क्या कह रही है? When she seated herself, मतलब जब वो बैठी कहाँ पर? अपने हस्बैंड के बिल्कुल ऑपोजिट, मतलब जैसे मैं यहाँ बैठी हूँ और हस्बैंड जी सामने बैठे हुए हैं, इस तरीके से ऑपोजिट में वो दोनों बैठे हुए थे। And who uncovered the tureen. Tureen क्या होता है? uh, कोई भी बाउल है उसके ऊपर जो ढक्कन होता है ना, तो जैसे ही ऐसे करके उसने ढक्कन खोला, ठीक है, ओपन किया उसने उस ट्यूरीन को, तो उसमें से क्या निकलता है? With a delighted air saying, उसमें से ऐसे भाप निकल रही थी खुशबू वाली, ठीक है, सेइंग, और उसका पति बोलता है ओह गुड पॉट पाई, तो कहते हैं अरे वाह तुमने आज पॉट पाई बनाई है, खुश होता है वो। और भाई उसकी बंदी क्या है, वो क्या सोच रही है? वो सोच रही है बढ़िया लग्जरी डिनर्स के बारे में, ठीक है, मस्त क्रॉकरी होनी चाहिए, मस्त खाना लगाओ, तीन चार तरीके की डिशेज हो, वो इन सब चीज़ों के सपने ले रही है कि भाई सिल्वर के चांदी के बर्तनों में खाना खाने की, ठीक है। She thought of exquisite food served. Exquisite का मतलब क्या होता है पता है आप में से किसी को? बहुत सुंदर। एक्सक्विजिट मतलब बहुत सुंदर फूड जो है, बहुत ही बढ़िया बढ़िया अलग अलग तरीके के मतलब डिनर सेट्स जो होते हैं, बहुत सुंदर सुंदर चीज़ों में सजा हुआ हो, वो उन सब चीज़ों के सपने ले रही है। And she had neither frocks nor jewels. उसके पास ना ही तो फ्रॉक्स है, मतलब ड्रेसेस नहीं है पहनने के लिए, और ज्वेलरी भी नहीं है, कुछ नहीं है उस बेचारी के पास। And she loved only those things, और उसे सिर्फ उन्हीं चीज़ों से प्यार है, जिंदगी से प्यार नहीं है उसे, उसे वो सारी materialistic चीज़ें चाहिए। She had a rich friend, a schoolmate at the convent, who she did not like to visit. She suffered so much when she returned. She wept for whole days from despair and disappointment. She had a rich friend. उसकी एक बहुत भाई अमीर दोस्त थी, कॉन्वेंट स्कूल से उसके साथ थी, ठीक है। Who she did not like to visit. उसके पास जाना उसको पसंद ही नहीं था। क्यों? She suffered so much when she returned. क्यों उसके पास जाती, वो सारी चीज़ें देखती होगी, फिर जलन वलन होती होगी, तो ये चीज़ें तो होती हैं, है ना। तो बस उसे पसंद नहीं था, जाती नहीं थी। और अगर मिलके आ भी गई तो भाई रोती थी, रोती थी उन सभी दिनों के लिए, डिस्पेयर और डिसअपॉइंटमेंट के जो वो दुख भरे और निराशाजनक जो दिन वो बिता रही थी, उनकी वजह से वो बहुत ज़्यादा रोती थी। डिस्पेयर क्या होता है? लूजिंग होप, ठीक है, समझ में आया? चलिए। One evening, her husband returned elated, bearing in his hand a large envelope. अब एक दिन मियाँ जी आए उनके, और उनके हाथ में क्या था? क्या था उनके हाथ में?
एक बहुत बड़ा एनवलप, एक लिफाफा था बहुत बड़ा, ठीक है। इलेटेड मतलब क्या होता है? बहुत खुश, हद से ज्यादा खुश, अलग ही लेवल का मतलब खुश था वो उस दिन। क्यों था? Here he said, here is something for you. कह रहे अरे इधर आओ इधर आओ, देखो मैं तुम्हारे लिए कुछ लेके आया हूँ, देखो देखो क्या लेके आया हूँ। She quickly drew out a printed card on which were inscribed these words. उसने फटाफट उस लिफाफे में से एक कार्ड निकाला, ठीक है, और उसके ऊपर इंस्क्राइब्ड मतलब छपा हुआ था, कुछ लिखा हुआ था। क्या? The Minister of Publication Instruction and Madam George Ramponne ask the honor of M uh, Mas, uh, Madam and Mr. Loisel's company Monday evening, January 18 at the minister's residence. मतलब कि हमारे सर जी को, ठीक है, और उनकी बीवी जी को सादर आमंत्रित किया गया था। कहाँ पर? मंडे इवनिंग को, जनवरी 18 को, at the minister's residence. Minister के रेजिडेंस पे पार्टी शार्टी होगी कोई, उसके लिए। अब उसके पति को पता है क्या लगा कि यार इसको यही चीज़ें तो पसंद है, यही सब आलिशान चीज़ें पसंद है, और मैं इसको ये दिखाऊंगा कि तेरे को इतनी बड़ी पार्टी का इन्विटेशन मिला है, हद खुश हो जाएगी ये, देख लेना तुम, आज तो मतलब पक्का सेट है मेरा मामला, है ना, आज मज़े आ जाएंगे, बढ़िया खुश हो जाएगी काफ़ी टाइम के बाद। Instead of being delighted as her husband had hoped, she threw the invitation spitefully upon the table, murmuring, What do you do suppose I want with that? भाई उल्टा हो गया, वो है ना लड़कियों के मूड का कुछ नहीं पता होता, वही वाला सीन हो गया। पति ने सोचा मैं लेके जाऊंगा ये सब चीज़ें, बढ़िया खुश वुश होएगी, एल है, कोई खुश वुश नहीं हुई वो। उसने तो जो गुस्से में आकर इतना ज़्यादा मतलब कि एंगर दिखाया उस समय। स्पाइटफुल मतलब क्या होता है? बहुत क्रूअल तरीके से, बहुत मिसबिहेव करना एक तरीके से, ऐसे फेंक के मारा उसने कि she threw the invitation spitefully. उसने बहुत बुरे तरीके से उस इनविटेशन को टेबल के ऊपर फेंक के मारा और बड़बड़ाई, what do you suppose, तुम क्या सोच रहे हो? हाँ, I want with that, क्या चाहिएगा मुझे इससे, क्या है ये इनविटेशन, क्या लग रहा है तुम्हें, खुश होंगी मैं, क्या सोचा था तुमने, खुश हो जाऊंगी मैं। But my dear, I thought it would make you happy. पति बोल रहा है यार मेरे को तो लगा ये तेरे को खुश करेगा, ये मुझे लगा तेरे को ये अच्छी लगेगा चीज़। You never go out and this is an occasion and a fine one. तो कभी बाहर नहीं जाती यार, और ये ना मतलब ये बहुत अच्छा ओकेजन है जहाँ आप जा सकती हो। Everybody wishes one and it is very select, not many are given to employees. वो कह रहे हैं कि एवरीबडी विशेज वन, हर एक की इच्छा होती है यहाँ पे जाने की, इस जगह पे जाने की, और ये वेरी सिलेक्ट मतलब बहुत कम लोगों को ये चीज़ मिली है, सिलेक्टेड लोगों को ही ये इन्विटेशंस मिले हैं। You will see the whole official world there, पूरा ऑफिशियल वर्ल्ड देखने को मिलेगा तेरे को वहां पे, पता है क्या? She looked at him with an irritated eye, ऐसे घूर के बहुत गुस्से भरी आंखों से उसने देखा, एंड डिक्लेयर्ड इम्पेशेंटली, इम्पेशेंटली मतलब रेस्टलेसली, और उसने क्या बोला?
What do you suppose I have to wear to such a thing as that? तुम क्या सोच रहे हो, इतनी बड़ी चीज जो तुमने मेरे सामने लाके रखी है, मैं क्या पहनूँगी, कपड़े क्या पहनूँगी मैं ऐसे दिन, क्या सोचा है तुमने? He had not thought of that. अब आदमी जी ने तो, पति देव जी ने नहीं सोचा था ऐसा। वो सोचे इन्विटेशन दूँगा खुश हो जाएगी, ये नहीं पता ना लड़की को और क्या क्या चीज़ें चाहिए। बोला यार अच्छा, इसके बारे में तो मैंने सोचा ही नहीं था। ही स्टैमर्ड, वो एकदम से स्टैमर क्या होता है, हकलाना। तो ऐसे ओ अच्छा, मतलब हाँ मैं, मैंने इस बारे में नहीं सोचा था। Why the dress you wear when we go to the theatre? वो कहते हैं कि यार क्यों तुमने मतलब उस दिन वो you know dress पहनी थी जब हम थिएटर गए थे, it seems very pretty to me, वो मुझे बहुत सुंदर लगी थी। He was silent, stupefied, in dismay at the sight of his wife weeping. He was silent, वो एकदम से मतलब ऐसे रुक रुक के बोलते हुए एकदम चुप हो गया। स्ट्यूपिफाइड इन डिसमे, और बहुत ही ज़्यादा क्या फील कर रहा था, स्ट्यूपिफाइड फील कर रहा था, मतलब बेवकूफ़ फील कर रहा था, और उसको अजीब सी बेचैनी हो गई, जिसमें मतलब बेचैनी सी हो गई जब उसने अपनी बीवी को रोते हुए देखा। ही स्टैमर्ड, वो फिर से हकलाने लगा। What is the matter, यार क्या हो गया यार, क्या मैटर है, what is the matter, क्या मैटर है। By a violent effort she had controlled her vexation and responded in a calm voice. अब उसने सोचा लड़की ने कि ना ज़्यादा हो गया है, मैंने ज़्यादा गुस्सा दिखा दिया। By a violent effort she had controlled her vexation. Vexation का मतलब क्या होता है, आप में से किसी को पता है? वेक्सेशन होता है अपने अंदर का गुबार। तो उसने बहुत ही वायलेंट एफर्ट के साथ अपने अंदर का जो गुबार था उसको कंट्रोल किया और बहुत ही शांत तरीके से जवाब दिया। Wiping her moist cheeks, wiping मतलब पोंछते हुए अपने गीले गीले गाल। Nothing, only I have no dress and consequently I can not go to this affair. वो कह रही है यार कुछ नहीं हुआ, मेरे पास सिर्फ कपड़े नहीं है पहनने के लिए, and I can not go to this affair. और ये जो अफेयर है मतलब ये जो इवेंट है मैं यहाँ नहीं जा सकती। Give your card to some colleague whose wife is better fitted out than I. ये जो कार्ड है ना ये अपना किसी और कलीग को दे दो जिसकी बीवी ज़्यादा फिट बैठती है, वो जा सकती है इस तरीके की जगह पे। He was grieved but answered, let us see Matilda. वो बहुत ज़्यादा परेशान, दुखी, ग्रीव्ड मतलब दुखी, हद से ज़्यादा दुखी हो गया वो, लेकिन उसने आंसर किया, let us see Matilda, देख लेंगे Matilda, how much would a suitable costume cot, cost, कि एक ढंग का सा कॉस्ट्यूम कितने तक का आएगा अपन देख लेंगे। Something that would serve for other occasions, कुछ ऐसा जो कि बाकी ओकेजन्स पे भी काम आ जाए। समथिंग वेरी सिंपल, कुछ ऐसा जो बहुत सिंपल हो। She reflected for some seconds, thinking of a sum that she could ask for without bringing with it an immediate refusal and a frightened exclamation from the economical clerk. क्या बोल रही है? She reflected for some seconds, थोड़ी देर के लिए उसने रिफ्लेक्ट मतलब जवाब सा दिया, थोड़ा सोचा उसने उस बारे में। ऑफ अ सम कि कितने रुपए तक मुझे इससे लेने चाहिए। She could ask for you know something without bringing with it an immediate refusal. वो कह रही, वो सोचने लगी कि मैं कितने पैसे मांगू जिसके लिए वो एकदम से मना ना करे। And a frightened exclamation, frightened मतलब एक बहुत भयंकर ऐसा डरा हुआ, मतलब आक्रोश वाला, आश्चर्य वाला है ना, फ्रॉम द इकोनॉमिकल क्लर्क कि मैं कुछ इतना प्राइज मनी फेंकूं जिसमें ये डरे नहीं और बहुत चक्का ना हो जाए, ठीक है, और एकदम से मना ना कर दे। Finally she said in a hesitated voice, finally वो एक यू नो सकपकाई हुई आवाज में बोलती है, I cannot tell exactly but it seems to me that 400 francs ought to cover it. वो बोलती है कि मैं एग्जैक्टली नहीं बता सकती बट मुझे लगता है दैट 400 फ्रैंक्स की 400 फ्रैंक्स जो होंगे ऑट टू कवर इट, वो मुझे लगता है कि उसमें ड्रेस आ जाएगी। He turned a little pale, भाई पीला पड़ गया, पतिदेव उसका पीला पड़ गया, शक्ल है ना उसकी बिल्कुल ऐसे हो गई, इतने पैसे मांग लिए तूने एक ड्रेस के लिए। For he had saved just this sum to buy a gun that he might be able to join some hunting parties the next summer. वो कह रहा है ये इतना पैसा था जिसमें मैं एक बंदूक खरीदने वाला था ताकि अगले टाइम जो ये हंटिंग शिकार विकार वाली पार्टीज होती है ना, मैं ये ज्वाइन कर सकूँ अगले summer. With some friends who went to shoot larks on Sunday. वो कह रहे हैं कि जो मेरे जो दोस्त वोस्त थे जो जाते थे यहाँ वहाँ शूटिंग वगैरह के लिए, तो वो सोच रहा था यार कि मैं यही सोच रहा था कि मैं उन्हें ज्वाइन कर पाऊँ और मैंने गन के लिए इतना पैसा इकट्ठा करूँ, इतना पैसा इसने एक ड्रेस के लिए मांग लिया। नेवरदिलेस ही आंसर्ड, फिर भी उसने जवाब दिया, very well I will give you 400 francs. वो कहता है ठीक है मैं तेरे को 400 फ्रैंक्स दे दूंगा, but try to have a pretty dress, लेकिन ट्राई करना कि एक सुंदर सी ड्रेस तुम इन पैसों के अंदर ले आओ। अगला क्वेश्चन है व्हाट फ्रेश प्रॉब्लम। अच्छा अब पहले वाले जो क्वेश्चंस थे उनके आंसर जरूर कर लेते हैं। What kind of a person is madam Loisel? मैं हमारी जो मैडम लोसेल थी, मतलब हमारी ये जो इतनी देर से Matilda की बात हो रही है, ये किस तरीके की लेडी है? Why is she always unhappy? और वो हमेशा उदास क्यों रहती है? सोचो क्यों रहती होगी हमेशा उदास, क्या दिक्कत, क्या परेशानी होगी इसको? सो, ये हमने देखा कि बहुत ही ज़्यादा प्यार करती है materialistic चीज़ों से, लग्जरीज बहुत पसंद है, सपने डिज़ायर्स बहुत बड़ी बड़ी हैं, ठीक है, और हमेशा अनहैप्पी क्यों रहती है? क्योंकि ये सब चीज़ें नहीं है उसके पास और ये सब चीज़ें डिज़ायर करती है वो, उसका मन है इन सब चीज़ों का, वो यही सोचते हैं, ऊंची ऊंची चीज़ें सोचती है वो, इसीलिए वो हमेशा उदास रहती है। इवन वो अपनी रिच दोस्त के पास भी नहीं जाती है जो अमीर दोस्त है, और जलन होती है उसे वहाँ जाके यार, वो वापस आती है रोती है वो वहाँ पे से वापस आके, ठीक है। सो इसलिए वो हमेशा नाखुश रहती है। What kind of a person is her husband? उसके जो पतिदेव जी हैं वो किस तरीके के इंसान हैं ये सोचिए ज़रा। तो उनके जो हस्बैंड हैं बेटा वो बहुत ही सिंपल सादा सा आदमी है और वो जितना है उसके पास उसमें खुश रहने वाला है। जैसे उसने खाना खोला तो उसका रिएक्शन बहुत अच्छा था, अरे वाह तूने पॉट पाई बनाया है। दूसरी तरफ बीवी का मुंह उतरा हुआ था कि यार कैसा है ये, है मैं सोच रही हूँ लग्जरी डिनर्स, एक्सक्विजिट डिनर्स के बारे में, बढ़िया बढ़िया डिशेस के बारे में, इसको पॉट पाई अच्छी लग रही है, खिचड़ी बढ़िया लग रही है इसको, हाँ ठीक है। लेकिन फिर भी वो ये चाहता था कि उसकी बीवी जो है वो खुश रहे, तो उसने 400 फ्रैंक्स जो थे उनके लिए भी हाँ कर दिया। The day of the ball approached and Ma'am Loisel seemed sad. अब बॉल वाला जो दिन था वो फाइनली आ गया था और मैडम लोसेल जो थी वो कैसी लग रही थी? वो बहुत ही ज़्यादा उदास लग रही थी। बहुत ही ज़्यादा क्या लग रही थी? उदास लग रही थी। उदास क्यों लग रही थी बच्चों? वो डिस्टर्ब्ड और एंग्शियस, बहुत परेशान और बहुत ही एंग्शियस लग रही थी, चिंता में लग रही थी। Nevertheless her dress was nearly ready. उनकी जो ड्रेस थी वो लगभग तैयार हो चुकी थी। Her husband said to her one evening, what is the matter with you? तो एक दिन उनके पतिदेव जी ने क्या कहा, तुम्हारे साथ क्या प्रॉब्लम है, मैटर क्या है? You have acted strangely for 2 और 3 डेज, तुम बहुत अजीब सा बिहेव कर रही हो 2-3 दिन से। And she responded, I am vexed not to have a jewel, nothing to adorn myself with. तो वो क्या रिस्पॉन्ड करती है, I am vexed not to have a jewel, कि भाई मेरे को बहुत ज़्यादा चिंता है, मेरे अंदर गुस्सा भरा हुआ है, ठीक है। वेक्सेशन क्या होता है? अदर एक चिंता, परेशानी, ठीक है, एक अंदर गुबार भरा होता है उसके अंदर। तो कहती है कि मेरे पास कोई भी ज्वेलरी नहीं है, nothing to adorn myself with, कि जिससे मैं और भी ज़्यादा खूबसूरत लगूं। I shall have such a poverty stricken look, मेरे पे ये गरीबी वाला लुक झलक रहा है। I would prefer not to go to this party. मैंने डिसाइड कर लिया मैं पार्टी में नहीं जा रही हूँ। उस बेचारे के 400 फ्रैंक्स लगवा दिए और फिर भी पार्टी में जाने से मना कर रही थी, ठीक है। कमाल होती है ना, मतलब हद ही कर दी बाय गॉड। सो उसके बाद क्या हुआ कि and she responded, I am, ठीक है, he replied you can wear some natural flowers in this season, they look very nice. तो वो कहती है कि ना तुम बढ़िया लगोगी, तुम कुछ नेचुरल फ्लावर्स क्यों नहीं पहन लेती हो और तुम इनमें काफ़ी अच्छी लगोगी, तो ट्राई क्यों नहीं करती हो। तो वो कहती है कि एक तो ये है ऐसा, ऊपर से इसने क्या किया, क्या किया ऊपर से इसने, मैडम लुसेल ने कह रही है कि मतलब ना वो बहुत ज़्यादा अजीब सी फील कर रही है उसमें, उसको रियल ज्वेलरी चाहिए और उसका पति बोल रहा है कि तू ये फूल पत्ती वाली ज्वेलरी पहन ले, तेरे पे बढ़िया लगेगी। She was not convinced, वो बिल्कुल भी कन्विंस्ड नहीं थी। नो, मना कर दिया उसने, रिप्लाई किया। There is nothing more humiliating than to have a shabby air in the midst of rich women. वो कह रही है कि ना there is nothing more humiliating, इससे ज़्यादा ह्यूमिलिएटिंग मतलब, मतलब मेरे को बेइज्जती फील कभी नहीं होगी कि एक मेरा शैबी एयर, शैबी एयर मतलब एक बिल्कुल जर्जर पोवर्टी स्ट्राइकन लुक जो मेरा होगा, एक मेरा एटमॉस्फेयर जो होगा, जिस तरीके की मैं लगूंगी उन बढ़िया अमीर औरतों के बीच में। Then her husband cried out, how stupid we are, go and find your friend Ma'am Forestier and ask her to lend you her jewels. कह रहा है कि अरे एकदम से चिल्लाता है पति, कितने पागल हैं यार हम लोग, तू जा अपनी दोस्त मैडम फॉरेस्टियर के पास और उनसे बोल वो तेरे को कुछ ज्वेलरी उधार दे दें। She uttered a cry of joy. It is true, she said. चिल्लाती है वो बहुत जोर से, ठीक है। वो कहती है यार तू सही कह रहा है, I had not thought of that, मैंने इसके बारे में तो सोचा ही नहीं। The next day she took herself to her friend's house and related her story of distress. अगले दिन she took herself to her friend's house. वो अपने आप को अपनी दोस्त के घर लेके गई, मतलब खुद वो अपनी दोस्त के घर गई and related her story of distress, और अपनी ये जो चिंता परेशानी थी सारी गाथा उसके आगे गा दी। Madam Forestier went to her closet, वो फॉरेस्टियर जी गई अपने, अ, अलमारी तक and took out a large jewel box, और इतना बड़ा ज्वेलरी का बॉक्स लेकर आ गई। Bought it, opened it and said, choose my dear. लाई उसके सामने खोला और बोले कि अरे चूज कर ले कौन सा चाहिए तेरे को। She saw at first some bracelets, उसने स्टार्टिंग में कुछ ब्रेसलेट्स देखे जो हम हाथ में पहनते हैं। Then a collar of pearls, collar of pearls मतलब नेकलेस देखा, पर्ल्स का बना हुआ, मोतियों का। Then a Venetian cross of gold and jewels of admirable workmanship. अब अलग-अलग तरीके के एडमायरेबल वर्कमैनशिप मतलब कारीगरी की ना तारीफ करते नहीं थकोगे, इस तरीके की ज्वेलरी थी। She tried the jewels before the glass, hesitated, but could neither decide to take them nor leave them. She tried the jewels before the glass. Glass मतलब शीशे के आगे उसने अलग-अलग ज्वेलरी जो है वो ट्राई की, थोड़ा सा सकपकाई, but could neither decide to, uh, take them or nor leave them. मतलब वो डिसाइड नहीं कर पा रही थी कौन सा लेके जाऊँ कौन सा छोड़ दूँ। Then she asked, have you, uh, nothing more? वो कहती क्या और, और है क्या, मतलब और भी चीज़ें हैं क्या? Why? Yes, look for yourself. I don't know what will please you. कहती हाँ अरे क्यों नहीं, देखो ना जो तुम्हें पसंद आए, मुझे नहीं पता तुम्हें क्या चीज़ अच्छी लगेगी। Suddenly she discovered in a black satin box a superb necklace of diamonds. एकदम से उसको क्या दिखा, एक बढ़िया काले रंग के वेलवेट के बॉक्स में एक बहुत ही सुंदर डायमंड का नेकलेस था। Her hands trembled as she took it out. उसके हाथ भी कांप रहे थे जब वो उसे निकाल रही थी। She placed it about her throat against her dress and was ecstatic. उसने वो उठाया, ऐसे अपने गले के ऊपर लगाया, ठीक है, अक्रॉस हर थ्रोट, थ्रोट गला, यहाँ पर उसने लगाया, अगेंस्ट हर ड्रेस, उसने जो ड्रेस पहनी हुई थी उसके अगेंस्ट, एंड वाज एक्सटैटिक। और भाई बढ़िया लग रही थी वो, अमेजिंग लग रही थी। Then she asked in a hesitating voice full of anxiety, could you lend me this? तो फिर उसने पूछा एक डरी हुई आवाज़ में और पूरी चिंता भरी हुई आवाज़ में, could you lend me this, क्या तुम मुझे ये उधार दे सकती हो? Only this? Why yes certainly. कह रही अच्छा बस ये, हाँ हाँ क्यों नहीं, क्या प्रॉब्लम है, बिल्कुल।
She fell upon the neck of her friend, embraced her with passion, then went away with her treasure. वो fell upon her friend, neck of her friend, मतलब गले लग गई उससे, उसको बहुत प्यार किया, एम्ब्रेस्ड हर विद पैशन मतलब उसको बहुत लाड दुलार किया, थैंक यू यार, थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया तेरा, ऐसे करने लगी वो। And then went away with her treasure, मतलब अपने खजाने के साथ वापस चली गई, मतलब अपने जो डायमंड के नेकलेस के साथ वो वापस से चली गई। The day of the ball arrived, finally party वाला दिन आ गया, and Madame Loisel was a great success. और Madame Loisel was a great success मतलब कतई बढ़िया लग रही थी वो उस दिन। She was the prettiest of all, जितनी भी वहाँ लेडीज थी ना उन सब में सबसे खूबसूरत, elegant, gracious, smiling and full of joy. बहुत ही एलिगेंट, बहुत ग्रेशियस, बहुत खुशी से, मतलब अलग ही लेवल की खुशी थी उसके अंदर। All the men noticed her, सारे आदमी उसे ही देख रहे थे। आस्क्ड हर नेम, उसका नाम पूछ रहे थे, and wanted to be presented, और सब उससे मिलना चाहते थे, अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाना चाहते थे। शी डांस्ड विद एंथुजियाज्म, बहुत ही एक्साइटमेंट के साथ डांस किया उसने। Intoxicated with pleasure, thinking of nothing but all this admiration, this victory, so complete and sweet to her heart. तो अब वो क्या कह रहे हैं, she danced with enthusiasm, उसने पूरे एंथुजियाज्म के साथ डांस किया, ठीक है, बहुत प्लेजर था उसके अंदर, हर एक चीज़ उसे बहुत अच्छी लग रही थी, किसी भी चीज़ के बारे में वो नहीं सोच रही थी, ठीक है। तो वो ओवरऑल क्या कर रही थी, क्या कर रही थी वो ओवरऑल अपना वो जो टाइम है वो इंजॉय कर रही थी। क्या कर रही थी, अपना जो समय है वो ही इंजॉय वो कर रही थी। She went home towards four o'clock in the morning, सुबह चार बजे के अराउंड वो लोग घर पहुंचे। Her husband had been half asleep in one of the little salons since midnight with three other gentlemen whose wives were enjoying themselves very much. और वो कह रहे हैं कि her husband has been half asleep in one of the little salons since midnight. वो कह रहे हैं कि उनके जो हस्बैंड जी थे वो तो ऑलमोस्ट आधे सो भी चुके थे। क्या आ चुके थे वो, तो ऑलमोस्ट आधे जो हैं वो सो भी चुके थे, ठीक है। बाकी के जो लोग थे, क्योंकि आधी रात जो है वो हो चुकी थी, बाकी के लोग थे और उनकी जो वाइफ थी सबकी वो अलग से अपने एंजॉय कर रही थी। He threw around her shoulders the modest wraps they had carried whose poverty clashed with the elegance of the ball costume. उसने उसके ऊपर क्या पहनाया, उसको एक रैप पहनाया, मतलब कि एक शॉल वगैरह उसने उसको उड़ाया, और वो थोड़ा सा मतलब शॉल तो नहीं खरीदा था, उन्होंने ड्रेस ड्रेस खरीदी थी, वो शॉल से पता चल रहा था गरीबी वाली फील आ रही थी उन लोगों को, ठीक है। तो वो पूरे बॉल कॉस्ट्यूम का लुक खराब कर रही थी। तो she wished to hurry away in order not to be noticed. तो वो बोली जल्दी जल्दी चलते हैं, कहीं हमें ना कोई नोटिस ना कर ले। दूसरी लेडीज़ जो हैं, who were wrapping themselves in rich fur, जिन्होंने अपने आप को लपेट रखा था बहुत महंगे महंगे फर्स में, ठीक है।
Loisel detained her. Wait, she said he, I am going to call a cab. तो लोसेल जो था उसने क्या किया, डिटेन किया खुद को। व्हाट इज डिटेन्ड? हिरासत में लिया। उसने कहा रुक जाओ, ठीक है, I am going to call the cab, मैं कैब बुला के लाता हूँ। But she would not listen and descended the steps rapidly. लेकिन उसने उसकी नहीं सुनी और जल्दी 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 वहाँ से चलने लगी। When they were in the street they found no carriage. जब वो लोग गली में थे तो उन्हें कोई भी कैरिएज नहीं मिला। And they began to seek for one, और उन्होंने ढूंढना उसको शुरू कर दिया। Hailing the coachman whom they saw at a distance, आवाज़ लगा रहे थे जोर जोर से, हेलिंग आवाज़ लगा रहे थे जोर जोर से, whom they saw at a distance, जिसे भी वो एक डिस्टेंस पर देखते। They walked along towards the river hopeless and shivering. वो नदी के चार मतलब नदी के पास पास से पैदल पैदल बिल्कुल आशा निराशा में और कांपते हुए जा रहे थे। Finally they found one of those old carriages, और फाइनली उन्हें एक पुराना सा कैरिज मिल गया। कैरिज मतलब एक तांगा टाइप का, ठीक है। That one sees in Paris after nightfall, जब हम पेरिस में नाइटफॉल के बाद देखते हैं जैसे। It took them as far as their door and they went wearily up to their apartment, और वो उनको उनके दरवाजे तक लेके गया और दे वेंट वियरली, वियरली मतलब बिल्कुल थके हुए थे वो लोग, ठीक है। Uh, तो वो लोग गए। It was all over for her, उसके लिए सब कुछ खत्म हो गया था। And on this part he remembered that he would have to be at the office by ten o'clock. और ऑन दिस, ऑन हिज पार्ट, और आदमी क्या सोच रहा था कि अरे कल दस बजे तक ऑफिस पहुंचना है। She removed the wraps from her shoulders before the glass for a final view of herself in her glory. उसने क्या किया, वो उतारा शॉल और फाइनल व्यू लिया कि भाई मैं आज कितनी सुंदर लग रही हूँ, फाइनली एक लास्ट बार मैं अपने आप को देख लेती हूँ। And suddenly she uttered a cry, और एकदम से वो रोने लग गई। Her necklace was not around her neck, necklace जो है वो गले में नहीं था। अब आगे का चैप्टर जो है वो हम करेंगे नेक्स्ट क्लास के अंदर। अब देखेंगे नेकलेस मिलेगा वापस या नहीं मिलेगा। डायमंड का नेकलेस था, दोस्त का था, खुद का भी नहीं था। कैसे कैसे चुकाएंगे ये उधार और आगे की कहानी में क्या होगा बच्चों, ये हम पढ़ेंगे हमारी नेक्स्ट क्लास के अंदर, ठीक है। टाइम टेबल फटाफट से मैं आपको बता देती हूँ। ये है आप लोगों का टाइम टेबल। इस टाइम टेबल के अकॉर्डिंग आपकी सारी क्लासेस जो हैं वो होती हैं, ठीक है। सो अपनी सारी क्लासेस लगाइए, लाइक साइंस की छः बजे, Maths की सात बजे और English की मंडे वेडनेसडे फ्राइडे आठ बजे, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अपना ध्यान रखिए, मम्मी पापा को परेशान मत करिए और बाय।